विपक्ष सिर्फ हंगामा खड़ा करने के उद्देश्य के साथ सदन को बाधित करने का प्रयास कर रहा है। राष्ट्रपति जी के अभिभाषण पर आए धन्यवाद प्रस्ताव में आप हर विषय को उठा सकते हैं, ये स्वतंत्रता सदन आपको देता है, चेयर आपको देता है। ऐसे में अगर आप इतने ही चिंतित थे NEET को लेकर, आप इस विषय को उठाते उठाते सरकार भी बाध्य होती आपके सवालों का जवाब देने के लिए। पर सिर्फ आप हंगामा करेंगे और जिनको जिनकी चिंता की आप बात करते हैं उनके लिए आप आवाज सदन में उठाने का प्रयास आप नहीं करेंगे। हमारे ऑनरेबल स्पीकर ने भी इस बात को स्पष्ट तौर से कहा कि आप इस विषय को भी अपनी चर्चा के दौरान उठा सकते हैं। जिस तरीके से NEET को लेकर विपक्ष चिंतित है, भाई सरकार उससे ज्यादा चिंतित है। हर एक स्टेक होल्डर के साथ हम लोग बातचीत कर रहे हैं, भले वो ऐसे छात्र हों जो री एग्जामिनेशन नहीं करवाना चाहते, ऐसे छात्र जो एग्जाम कराना चाहते हैं, पेपर लीक का मामला इसमें जुड़ा है, उसके लिए जांच एजेंसीज इन्वॉल्व हैं, ऐसे छात्र जो चाहते हैं कि दोबारा एग्जाम हो, वो लोग न्यायालय गए हुए हैं। तो हर एक पक्ष की बात सरकार सुनकर सही समय पर सही फैसला लेगी, पर सदन में सिर्फ हंगामा खड़ा करना इस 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 तरीके से ये कतई जायज नहीं है। भाई ये दुर्भाग्यपूर्ण है जिस तरीके से आज एयरपोर्ट पे ये घटना घटी। ऑनरेबल मिनिस्टर सिविल एविएशन भी घटनास्थल पर गए हैं। मैं विश्वास करता हूं कि जो भी दोषी होगा सख्त से सख्त कार्रवाई उस पर की जाएगी, भविष्य में ऐसी घटना ना हो इस बात को सरकार सुनिश्चित करेगी। और अभी जो घटना घटी है इसको भी कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, दोषियों पर पूरी कार्रवाई होगी। विपक्ष सिर्फ हंगामा खड़ा करने के उद्देश्य के साथ सदन को बाधित करने का प्रयास कर रहा है। राष्ट्रपति जी के अभिभाषण पर आए धन्यवाद प्रस्ताव में आप हर विषय को उठा सकते हैं, ये स्वतंत्रता सदन आपको देता है, चेयर आपको देता है। ऐसे में अगर आप इतने ही चिंतित थे NEET को लेकर, आप इस विषय को उठाते उठाते सरकार भी बाध्य होती आपके सवालों का जवाब देने के लिए। पर सिर्फ आप हंगामा करेंगे और जिनको जिनकी चिंता की आप बात करते हैं उनके लिए आप आवाज सदन में उठाने का प्रयास आप नहीं करेंगे। हमारे ऑनरेबल स्पीकर ने भी इस बात को स्पष्ट तौर से कहा कि आप इस विषय को भी अपनी चर्चा के दौरान उठा सकते हैं। जिस तरीके से NEET को लेकर विपक्ष चिंतित है, भाई सरकार उससे ज्यादा चिंतित है। हर एक स्टेक होल्डर के साथ हम लोग बातचीत कर रहे हैं, भले वो ऐसे छात्र हों जो री एग्जामिनेशन नहीं करवाना चाहते, ऐसे छात्र जो एग्जाम कराना चाहते हैं, पेपर लीक का मामला इसमें जुड़ा है, उसके लिए जांच एजेंसीज इन्वॉल्व हैं, ऐसे छात्र जो चाहते हैं कि दोबारा एग्जाम हो, वो लोग न्यायालय गए हुए हैं। तो हर एक पक्ष की बात सरकार सुनकर सही समय पर सही फैसला लेगी, पर सदन में सिर्फ हंगामा खड़ा करना इस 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 तरीके से ये कतई जायज नहीं है। भाई ये दुर्भाग्यपूर्ण है जिस तरीके से आज एयरपोर्ट पे ये घटना घटी। ऑनरेबल मिनिस्टर सिविल एविएशन भी घटनास्थल पर गए हैं। मैं विश्वास करता हूं कि जो भी दोषी होगा सख्त से सख्त कार्रवाई उस पर की जाएगी, भविष्य में ऐसी घटना ना हो इस बात को सरकार सुनिश्चित करेगी। और अभी जो घटना घटी है इसको भी कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, दोषियों पर पूरी कार्रवाई होगी।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।